नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Stocks Education में। दोस्तों, इस चैनल में मैं हमेशा कोशिश करता हूं कि आपको छोटी से छोटी वीडियो प्रोवाइड करूं जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आपको सेलेक्टेड करके दे सकूं, जिससे आपका भी टाइम बचे और आप ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन गेन कर सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को और देखते हैं आज का हमारा कौन सा स्टॉक है। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Mangalore refinery and petrochemical limited. अगर इस कंपनी की बात करें तो इस कंपनी में पिछले कुछ दिनों से अच्छी खासी ग्रोथ आपको देखने को मिल रहा है और आज यह कंपनी 9% के ऊपर जाकर क्लोज हुआ है। तो क्या ऐसे में इस कंपनी को बाई करके चलना चाहिए? क्या इस कंपनी में आगे भी तेजी कंटिन्यू रहेगा? कब आपको बाई करना चाहिए, लॉन्ग टर्म के लिए या फिर शॉर्ट टर्म के लिए? कंपनी का बैकग्राउंड कैसा है, कंप्लीट डिटेल की बात करेंगे। वीडियो में लास्ट तक बने रहें, कोई भी पार्ट मिस न करें। आप देखेंगे आज यह कंपनी क्लोज हुआ है इक्यावन रुपए पे और नौ परसेंट से ज्यादा की तेजी आपको देखने को मिला है। जबकि अगर बात करें इस कंपनी के 52 वीक हाई और लो की, तो इसने अपना लो बनाया था पच्चीस रुपए पच्चीस पैसे का, जो कि अक्टूबर 2020 को बनाया था। कंपनी ने अपना हाई बनाया था छप्पन रुपए का जून 2021 में, और उसके बाद से इस कंपनी में अब फिर से तेजी आपको देखने को मिल रहा है। तो देखते हैं इस कंपनी के आज के डिलीवरी में कितनी उठाई गई है। तो आप देखेंगे तीस परसेंट से ज्यादा की डिलीवरी उठाई गई है, जो कि काफी अच्छी बात है। तो देखते हैं इस कंपनी का और डिटेल। दोस्तों, अगर इस कंपनी के आप बैकग्राउंड की बात करें, लॉन्ग टर्म के डिटेल की बात करें, तो आप देखेंगे स्टॉक प्राइस सीएजीआर 10 साल में माइनस दो परसेंट, पांच साल में माइनस दस परसेंट, तीन साल में माइनस दस परसेंट और एक साल में नाइन्टी थ्री परसेंट का डिटेल आपको देखने को मिला है। यानी कि पिछले एक साल से तो सारी कंपनियां भाग रही हैं, लेकिन इसका लॉन्ग टर्म का डेटा आपको माइनस में देखने को मिलेगा, इस बात का जरूर ध्यान रखें। तो देखते हैं इस कंपनी का और डिटेल क्या बनता है। दोस्तों, अगर कंपनी के सेल ग्रोथ की हम बात करते हैं तो आप देखेंगे पांच साल में माइनस चार परसेंट, तीन साल में माइनस तेरह परसेंट और टीटीएम में माइनस चौदह परसेंट तक का डिटेल आपको देखने को मिल गया है। तो देखते हैं इस कंपनी का और डिटेल क्या बनता है। दोस्तों, अगर इस कंपनी के लॉन्ग टर्म के चार्ट की बात करें तो आप देखेंगे लॉन्ग टर्म में यह कंपनी जिस हिसाब से ग्रो करते हुए आगे जा रही थी, उसी हिसाब से इस कंपनी में अच्छी खासी गिरावट भी आपको देखने को मिला है। इस कंपनी ने अपना लो बनाया था तेईस रुपए चालीस पैसे का, उसके बाद से इस कंपनी में अच्छा खासा बाउंस बैक आपको देखने को मिल रहा है। तो ऐसे में यह कंपनी अगर और ऊपर जाने की कोशिश करता है तो इस कंपनी का अगला रजिस्टेंस लेवल क्या होगा? अगर उस लेवल की बात करें तो आप देखेंगे ये लेवल इस कंपनी के लिए एक रजिस्टेंस लेवल साबित हो सकता है, क्योंकि आप देखेंगे कई बार इस कंपनी इसी लाइन के पास में जाकर रुकने की कोशिश भी कर चुका है। तो देखते हैं शॉर्ट टर्म में ये लेवल किस प्राइस पे आता है। दोस्तों, शॉर्ट टर्म के चार्ट में ये लेवल निकल कर आता है पचपन रुपए के पास में, यानी कि यह कंपनी अगर उस लेवल को क्रॉस करके उसके ऊपर निकल जाता है तो इस कंपनी में एक बड़ा ब्रेकआउट आता हुआ आपको देखने को मिल जाएगा। लेकिन अगर यह कंपनी उस लेवल पे रजिस्टेंस फेस करके अगेन नीचे गिरना स्टार्ट होता है तो आपको अपना स्टॉप लॉस लगाकर चलना चाहिए, जो लोग शॉर्ट टर्म के लिए इंटर होना चाहते हैं, क्योंकि अगर आप स्टॉप लॉस नहीं लगाएंगे और यह कंपनी वहां पे रजिस्टेंस फेस करके गिरना स्टार्ट होगा तो फिर आपको काफी हैवी लॉस का भी सामना करना पड़ सकता है।
तो क्या करंट प्राइस पे इस शेयर को बाई करके चलना चाहिए? बिल्कुल आप बाई कर सकते हैं, क्योंकि आप देखेंगे बहुत टाइम बाद इस कंपनी में अच्छी खासी वॉल्यूम रिटर्न हो रहा है। तो ऐसे में इस कंपनी को आप बाई करके चल सकते हैं, लेकिन हाँ स्टॉप लॉस जरूर से जरूर लगा कर चले। अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए बाई करना चाहते हैं तो स्टॉप लॉस आप चाहें तो थोड़ा नीचे लगा सकते हैं या फिर इग्नोर भी कर सकते हैं, क्योंकि लॉन्ग टर्म में यह कंपनी आपको ऊपर तक लेकर जा सकती है। लेकिन हाँ लॉन्ग टर्म का अगर आप डेटा देखेंगे तो उसमें आपको नेगेटिव डिटेल देखने को मिलेगा, इसीलिए उसी के अकॉर्डिंग आप अपनी आगे की प्लानिंग करें। शॉर्ट टर्म वालों को अपना स्टॉप लॉस कहाँ पे लगाना चाहिए? तो दोस्तों आप पैंतालीस रुपए पे अपना स्टॉप लॉस लगाकर पहला टारगेट जो होगा वो पचपन रुपए का होगा। अगर यह कंपनी इसके ऊपर निकलने की कोशिश करता है और ऊपर निकल जाता है तो इस कंपनी में एक बड़ा ब्रेकआउट आता हुआ दिखेगा और उसके बाद यह कंपनी सिक्सटी एट रुपीज से लेकर सेवेंटी टू रुपीज तक का टारगेट आपको दिखा देगा शॉर्ट टर्म में। तो अच्छा खासा मुनाफा बनाने का मौका आपको मिल जाएगा। तो इसी के अकॉर्डिंग आप अपने आगे की प्लानिंग कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.